Hi guys, good morning and welcome back to my channel. And again ये आज एक किचन ब्लॉग है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी मॉर्निंग रूटीन, यानी कि weight loss, weight management, weight नहीं जल्दी लॉस हो रहा है या किस तरह से according to time, according to your calorie, किस तरह से आप अपना मॉर्निंग का रूटीन जो है वो रेडी करें जिसके अकॉर्डिंग आपको प्रोटीन काफ़ी अच्छी मात्रा में मिले, फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में मिले, आपको एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में मिले, फाइबर, लॉट्स ऑफ फाइबर आपको मिले, आपकी वाटर जो है वो भी आपकी बॉडी में बहुत अच्छे से बैलेंस करे। तो इन सारी चीज़ों का आज मैं वीडियो लेके आई हूँ। इस समय मॉर्निंग का बज रहा है इस समय मॉर्निंग का बज रहा है सेवन ट्वेंटी फाइव और मैं जा रही थी अपना ब्रेकफास्ट रेडी करने। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ रेडी किया जाए। साथ ही साथ मैं सुबह पाँच बजे उठी थी। मैं एक बार आपको रूटीन बता देती हूँ। मैं सुबह पाँच बजे उठी थी। मैंने जस्ट उठते ही मैंने लेमन वाटर लिया था, एक इतना बड़ा ग्लास लिया था, लूक वार्म वाटर, यानी हल्का गर्म पानी। कभी भी नींबू को बहुत ज़्यादा गर्म पानी में नहीं, हल्के गुनगुने पानी में एक नींबू डाला था, वो पिया था। Then उसके बीस मिनट बाद मैंने चाय ली थी, लो फैट मिल्क की चाय ली थी और विदाउट शुगर। उसके साथ मैंने लिए थे थ्रिप्टिन लाइट के टू बिस्किट्स। ये अपनी लाइफ में ऐड करिए, यकीन मानिए, first of all no sugar, no trans fat, ठीक है। और थ्रिप्टिन लाइट ही लेना है, नॉर्मल वाला थ्रिप्टिन नहीं लेना है। और ये मतलब हाई इन प्रोटीन सप्लीमेंट है। अगर आप वेजिटेरियन हो, आप अपनी डाइट में एग नहीं ऐड करते हो, अपनी डाइट में जो है वो आप मीट और ये सब चीज़ नहीं ऐड करते हो, तो आप इसको ऐड करिए। हाई इन प्रोटीन है, सबसे अच्छी बात है, वेट गेन नहीं होगा। लेकिन एक चीज़, ये मैं पैकेजिंग दिखाती हूँ, ये इस तरह की पैकेजिंग में आता है और इतना मेरा ये ख़त्म हो गया। ऑलरेडी मैंने दो डिब्बे और मंगा के रखे हैं। सो मैं इसको क्या करती हूँ, लेमन वाटर के बीस मिनट बाद मैं एक कप चाय लेती हूँ एंड then इसके बिस्किट लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है, हर डाइटिशियन, हर डॉक्टर बोलता है कि उठने के आधे घंटे के अंदर आपको कुछ ना कुछ खाना ही खाना है। तो आप नॉर्मल बिस्किट लेंगे तो आप जानते हो उसमें शुगर कितना होता है, मैदा कितना होता है, तो वो आपकी बॉडी के लिए बिल्कुल भी हार्म है, हार्म करेंगे। तो इसलिए आधे घंटे के अंदर मैं उठती हूँ, लेमन वाटर लेती हूँ, बीस मिनट के बाद चाय लेती हूँ एंड ये टू बिस्किट्स लेती हूँ, तो ये मेरा हो जाता है। Then उसके बाद मैं और जो है और सारे काम करती हूँ। फिर उसके बाद मेरा जो टाइम है ब्रेकफास्ट का आठ बजे का है। टाइम वाइज अपने आप की जो है दिनचर्या डिसाइड करिए। मैं आपको टाइम मैनेजमेंट भी किसी वीडियो में बताऊंगी कि खाना और पी, पीना, चाय और कैसे क्या आप करें, बैलेंस करें, किस टाइम के अकॉर्डिंग कितना एक डेढ़ घंटे का टाइम होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, उसका वीडियो भी मैं बहुत जल्दी लाऊंगी। कैलोरी वाइज भी वीडियो मैं बहुत जल्दी लाने वाली हूँ। तो जो आज है वो मेरा है आठ बजे का, यानी कि आठ मतलब आठ क्या मेरा डेली का आठ बजे का ब्रेकफास्ट रूटीन होता है। Then उसके बाद मैं दिखाऊंगी कि मैं जिम जाने से पहले क्या लेती हूँ, फिर मैं जिम आने से बाद क्या लेती हूँ। सारी चीज़ें आज के वीडियो में दिखाने वाली हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है तो पूरा वीडियो देखिएगा। और चलिए बनाते हैं ब्रेकफास्ट और आपको दिखाते हैं मैं कि मैं क्या खाने वाली हूँ। और आज मेरा जो ब्रेकफास्ट है वो हाई इन प्रोटीन है, तो काफ़ी टेस्टी भी है। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि अगर आप प्लानिंग वाइज, जैसे संडे है, अगर आपने फुल वीक की प्लानिंग कर ली अपनी, तो आप काफ़ी अच्छे से वेट मैनेज कर पाओगे, अपनी ग्रोसरी मेंटेन कर पाओगे। यानी कि अगर वीक वाइज आज मुझे ये लेना है, ये लेना है, ये लेना है, then आपने एक दिन पहले मंगा के रख लिया, आज मुझे ये लेना है, तो उसका वीडियो मैं बहुत जल्दी बताऊंगी कि वीक वाइज आप अपना जो है आ, वो लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट किस तरह से आप रेडी करें, तो उसका वीडियो भी मैं बहुत जल्दी लाने वाली हूँ, जिसमें प्रोटीन काफ़ी अच्छा होगा, फाइबर काफ़ी अच्छा होगा, काफ़ी चीज़ें उसमें आपको मिलेंगी। तो बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस आने वाले हैं, तो जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाक से लाइक कर लीजिए। तो चलिए दिखाती हूँ मेरा आज का breakfast, before workout, after workout और क्या सारी चीज़ें हैं आज की वीडियो में दिखाती हूँ। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल दिखाती हूँ।
तो ये है मेरा हंड्रेड ग्राम पनीर, लेकिन आज मुझे फिफ्टी ग्राम पनीर यूज़ करना है, तो जस्ट मैं इसका हाफ लूँगी। तो कैलोरी वाइज भी बहुत ही जल्दी मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आपको क्या लेना है। तो इसको आपको कट कर लेना है, मैश कर लेना है, क्योंकि आज हमारी पनीर भुर्जी की जो है वो ब्रेकफास्ट है। तो पनीर भुर्जी के साथ आज मैं लेने वाली हूँ एक रोटी, और मैं आपको बहुत ही जल्दी इसे बनाना दिखाऊंगी क्योंकि I think सबको पता होगा पनीर भुर्जी कैसे बनती है, लेकिन जिनको नहीं पता है उनके लिए एक छोटी सी वीडियो है, बहुत ही फास्ट वाला, तो वो मैं आपको दिखाऊंगी। और रोटी रोटी बनाना किसको नहीं आता है, तो रोटी बनाना तो मैं नहीं दिखाने वाली। उसके बाद और सारी चीज़ें वीडियो में आज मैं आपको बहुत अच्छा अच्छा नॉलेज देने वाली हूँ, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाने वाली हूँ। तो फटाक से चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं पनीर भुर्जी। तो हमने लिया है यहाँ पे एक पैन, then उसके बाद मैं यूज़ करूँगी मस्टर्ड ऑयल, बहुत ही लेस क्वांटिटी में, यानी कि वन टेबल स्पून मैं आज इसमें ऐड करूँगी mustard oil, because mustard oil भी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। तो ये मेरा ऑयल हो गया। अपने अकॉर्डिंग आप इसमें मसाले ऐड कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग अपने पसंद की आप सब्जियां ऐड कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो मैंने आपको बता दिया आपको सिर्फ वही वेजिटेबल्स यूज़ करना है। तो जो ऑयल है वो हो चुका है, इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा जीरा। उसके बाद जो मैंने प्याज कट करके रखा था वो प्याज, और इसे बहुत अच्छे से मैं फ्राई करूँगी, यानी कि जब तक ये ब्राउन नहीं होगा। तो बहुत ही जल्दी कैलोरी वाइज किन लोगों को कितने कैलोरी लेना चाहिए, आपको कैसे डिसाइड करना है कि इसका कितना कैलोरी होता है, वो सारी चीज़ें मैं बहुत ही जल्दी आपके साथ लेके आने वाली हूँ। सारे वीडियोस प्रोसेसिंग पे हैं, बस एडिट करना है और मुझे अपलोड करना है। तो धीरे धीरे मैं सबकी जो है वीडियोस रेडी कर रही हूँ। बहुत अच्छे अच्छे मैटर्स आने वाले हैं, तो इसीलिए मैं सोच रही हूँ बहुत ही जल्दी मैं आपके साथ लंच भी जो है वो बताऊंगी कि मैं कितने कैलोरी का कैसा क्या लेती हूँ। हो सकेगा तो मैं कल भी, अगर आप बोलेंगे मैसेज आएंगे तो मैं कल भी आप लोगों के साथ अपना ब्रेकफास्ट रूटीन शेयर करूँगी कि मैं कल क्या लेती हूँ, क्योंकि मैं एक जैसा डेली नहीं लेती हूँ, कुछ ना कुछ चेंज करती हूँ, अपने जो है फूड को इंटरेस्टिंग बनाती हूँ, जिससे कि मेरा मन नहीं उठता है, मुझे बाहर की चीज़ें खाने का मन नहीं होता है। तो इसलिए आपकी चीज़ों को भी इंटरेस्टिंग बनाने का मैं तरीका बताऊंगी। तो अगर आप बोलेंगे तो मैं ज़रूर कल का भी अपना ब्रेकफास्ट मॉर्निंग मॉर्निंग जो है वो आपके साथ शेयर करूंगी।
प्याज हो चुका है तो मैं अपना शिमला मिर्च भी इसी में ऐड कर दूँगी। आप अपने डिश में मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। आप कोकोनट वर्जिन ऑयल आपको खाना बनाने में नहीं यूज़ करना है, वो आपको ऐसे ही कच्चा जैसे दाल के ऊपर डाल के खा सकते हैं। वर्जिन ऑयल कभी भी अगर आप पकाएंगे तो उसके सारे न्यूट्रिशंस और वो सब मर जाएंगे। तो वो आपको नॉर्मल वाला कोकोनट ऑयल यूज़ करना है, मस्टर्ड ऑयल यूज़ करना है, या फिर आपको ऑलिव ऑयल यूज़ करना है। एक्स्ट्रा वर्जिन आपको कोई भी खाना बनाने में यूज़ नहीं करना है, वरना वो जैसे ही आप गैस पे चढ़ाओगे उसके थोड़ी देर बाद उसके सारे न्यूट्रिशंस मर जाएंगे। अभी आप इसमें कैरेट डाल सकते हैं, बीन्स डाल सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पे डाल डालने वाली हूँ। Then उसके बाद मैं इसमें टमाटर डालूंगी, कुछ मसाले ऐड करूँगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर एंड थोड़ा सा सॉल्ट। सॉल्ट इसलिए पहले डाल रही हूँ क्योंकि ऑयल कम है तो जो सॉल्ट है वो अच्छे से मसालों को पका देगा। अब मैं इसे थोड़ी देर ढक दूंगी ताकि मसाले अच्छे से जो है वो पक जाएं। तो जो मसाले हैं वो पूरी तरह से रेडी हैं पनीर डालने के लिए। तो इसमें जो मैंने पनीर को क्रश करके रखा था, आप चाहे तो कद्दूकस से कर लें, हाथ से कर लें, कैसे भी करके मैश करना है बस आपको। और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऊपर से आप चाट मसाला डाल सकते हैं, क्यूमिन पाउडर डाल सकते हैं। ये मैं हमेशा बताती हूँ कि जैसा मैं बनाती हूँ ज़रूरी नहीं है, जस्ट मैं आपको एक आइडिया देती हूँ कि आपको इस तरह बनाना है, क्योंकि टेस्ट सबके अलग होते हैं, सबकी वेजिटेबल्स की जो है वो पसंद अलग होती है। तो आपको जैसा पसंद है आप वैसा खाइए। तो पनीर भुर्जी है वो बनके रेडी है। बस इसे थोड़ा सा मुझे फ्राई करना है बस, ताकि पनीर का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो जो मेरी पनीर भुर्जी है बनके रेडी है। अब मैं रोटियां बनाऊंगी, then उसके बाद मैं जो है वो ब्रेकफास्ट करूंगी, then उसके बाद आप लोगों से बातें करती हूँ कि मेरा आगे का शेड्यूल क्या है। तो this is my breakfast, paneer bhurji and one roti. One रोटी ही मैं लूँगी, उसके बाद मैं आपको लंच में दिखाऊंगी मैं कितनी रोटी। तो this is my breakfast जो काफ़ी फिलिंग रहेगा, काफ़ी देर तक मेरे पेट में रहेगा और प्रोटीन एंड फाइबर तो है ही है इसमें।
डेली मैं इतने बजे ब्रेकफास्ट करती हूँ। लंच का टाइम डेढ़ से दो बजे के बीच होता है, तो उसके बीच में भी आपको क्या लेना है, कैसे लेना है, वो सारी चीज़ें मैं बताऊँगी। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपना ब्रेकफास्ट फिनिश करती हूँ। साथ ही साथ एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि आपने मुझे हमेशा देखा होगा, या तो मैं स्टील के बर्तन यूज़ करती हूँ या तो कांच के बर्तन यूज़ करती हूँ। तो प्लीज़ आप सबसे भी मेरा निवेदन है कि प्लास्टिक के बर्तन प्लास्टिक के बर्तन बिल्कुल अपने किचन से हटा दीजिए। मेरे पास माइक्रोवेव था, ओवन था, मैंने सब अपने किचन से हटा दिया है। सारे प्लास्टिक के बर्तन निकाल के फेंक दिए हैं, because जितना भी लोग बोले ये आप मैं प्लास्टिक काफ़ी अच्छी है, फूड के लिए होता है, माइक्रोवेव के लिए होता है, लेकिन आपको नहीं यूज़ करना है। या तो स्टील के बर्तन यूज़ करिए या तो कांच के बर्तन यूज़ करिए। अगर आपको ज़्यादा फैंसी रखना है अपना किचन तो आप कांच के बर्तन यूज़ कर सकते हैं। प्लास्टिक के बर्तन कृपया करके अपने किचन से हटाइए, माइक्रोवेव हटाइए प्लीज़, ये मेरा निवेदन है आपसे। तो मैं ये फिनिश करती हूँ, then उसके बाद फिर आपसे मिलती हूँ। हाय गाइस, तो जस्ट आफ्टर ब्रेकफास्ट मैं जो है जिम के लिए रेडी हूँ पूरी तरह से, और अब मैं जिम जाऊँगी। जिम जाने से पहले मैं क्या लेती हूँ वो बताऊँगी, जिम जाने से पहले मैं तैयारी क्या करती हूँ वो बताऊँगी, एंड जिम से लौटने के बाद मैं क्या खाती हूँ वो बताऊँगी। से गुड मॉर्निंग।
Good morning.
तो अभी इनको भी मैं वहाँ पे स्कूल पे ड्रॉप करूँगी, then उसके बाद मैं जिम जाऊँगी। तो फटाक से दिखाती हूँ जिम जाने से पहले क्या खाती हूँ, then लौटने के बाद क्या खाती हूँ। तो फ्रेंड्स, जिम जाने से पहले आपको कोई भी एक फ्रूट लेना होता है। आप आधा कटोरी जो है अनार ले सकते हैं, इसकी एक फाकी ले सकते हैं, या फिर आप एवोकाडो ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप जिम जाने से पहले ले सकते हैं। मैं लेती हूँ, बनाना बिल्कुल भी मत लीजिएगा। तो एक तो मैं जिम जाने से पहले ये लेती हूँ, और जो मैं प्रिपरेशन की बात कर रही थी वो मैं ये कर रही थी कि मैं जो है चिया सीड भिगो के जाती हूँ टू टेबल स्पून, क्योंकि मैंने जैसे आप आपको बताया है कि जिम से लौटने के बाद मैं मिल्क लेती हूँ और उसमें two tablespoon chia seed डाल के डाल के लेती हूँ। तो चिया सीड भिगोना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चिया सीड मैं जिम जाने से पहले भिगो देती हूँ और बहुत ज़रूरी है मुझे मुझे इसे याद रखना, अगर मैं इसे भूल जाऊँगी तो मेरे साथ प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये मैं भिगो के रख दे रही हूँ, then उसके बाद ये खाऊँगी और उसके बाद मैं जिम चली जाऊँगी।
Hi friends, तो जस्ट मैं जिम से आ चुकी हूँ और मैंने बताया था कि आफ्टर जिम मैं क्या करती हूँ वो मैं आपको भी दिखाऊंगी इस वीडियो में। तो जस्ट मैं लूँगी अभी यहाँ पे टोन मिल्क। मैं किसी भी ब्रांड का प्रचार नहीं कर रही हूँ, लेकिन एक कॉमन सी बात बता रही हूँ कि मैं टोन मिल्क लूँगी, या तो मैं काउ मिल्क लेती हूँ या टोन मिल्क लेती हूँ या एक्स्ट्रा स्लिम वाला जो एक मिल्क आता है वो लेती हूँ। तो बेसिकली मैं टोन मिल्क ही प्रेफर करती हूँ। छोटे हाफ लीटर का पैकेट भी आता है, वन लीटर का पैकेट भी आता है, लेकिन मैं क्या करती हूँ, मैं दो से तीन पैकेट अपने ग्रॉसरी में इसे रखती हूँ ताकि मुझे लेने में, और मैं इसी का ही दही भी जमाती हूँ, यानी जो कर्ड है मैं इसी का ही बनाती हूँ। तो क्या लेती हूँ चलिए वो भी।
तो फ्रेंड, जैसा कि आप सबको पता है कि इस दूध को बॉयल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन मुझे ठंडा दूध पसंद नहीं है। तो ये मेरा मेज़रमेंट है, यानी टू फिफ्टी एम एल या टू हंड्रेड एम एल मैं लेती हूँ। तो ग्लास में मैंने उसे मेज़रमेंट करके निकाल दिया है और अपने दूध को बॉयल करने के लिए, बॉयल नहीं, जस्ट हल्का सा गर्म एक दो सेकंड के लिए उसे गैस पे रख दिया। और ये जो जो चिया सीड मैं भिगो के गई थी, तो आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से फूल चुका है। तो अब गर्म दूध मैं इसमें ऐड कर दूँगी और मेरा protein shake after workout shake ready है। तो बहुत ही हल्का सा गर्म करूँगी क्योंकि मुझे बिल्कुल भी ठंडा दूध मैं नहीं पी पाती हूँ, तो मैं गर्म करके इसे पी पीऊँगी। और आप अगर ठंडा पी सकते हैं तो जस्ट लाइए और इसे पी लीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे साथ ऐसी प्रॉब्लम है कि मैं इसे जो है ठंडा बिल्कुल भी नहीं ले पाती हूँ और गर्म दूध ही लेती हूँ।
तो फ्रेंड जस्ट आफ्टर जो है जिम वर्कआउट, ये मेरा प्रोटीन शेक जिसे है बोल सकते हैं वेजिटेरियन प्रोटीन शेक है, जिससे काफ़ी प्रोटीन मुझे मिलेगी। और मैं कर्ड भी लेती हूँ, मॉर्निंग में भी लेती हूँ, नाइट में भी लेती हूँ। किस तरह से लेती हूँ वो सारा रूटीन मैं आपको आगे आपको वीडियोस में मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। आज आपको मॉर्निंग रूटीन दिखाई है, फिर आपको मैं लंच रूटीन दिखाऊंगी, फिर डिनर रूटीन दिखाऊंगी, सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी। और ये वीडियो अगर थोड़ा सा भी आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगा हो, मेरे चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ इसे फ्री होके आप जो है शेयर कर सकते हैं, कोई भी चार्ज नहीं है सब्सक्रिप्शन का। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पसंद आया हो तो अगेन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।